हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन पर ये जो MS Word का एप्लिकेशन होता है ये यहाँ पे अगर आपके फोन पर नहीं चल रहा है यहाँ पे ये एप्लिकेशन अगर आपके फोन पर ओपन नहीं होता है या तो फिर और आप आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहे हैं इस application से related तो वो सभी problem को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूं तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं तो वाइस यहाँ पे यह application या तो open नहीं होता है या तो फिर अगर आप इस application में क आपको application को option आता है तो आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे आपको एक option आता है manage application का तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से आपको दिखाई तो आप लोग यहाँ पर उसको open कर लीजिए, open करने के बाद दूस्तों यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से आता है, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको इस टोरिश पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको clear catch करना है, तो आप लोगों को normal सा clear catching कर देना है अगर आप लोग यहाँ पे clear all data पे क्लिक करेंगे तो आपको दोबारे से अपनी ID वगरण बनानी पड़ेगी उसके बाद दोस्तों आपको एक और setting करनी है यहाँ पे आपको app permission का option आता है यहाँ पे आपको click करना है यहाँ पे आप लोग जैसे ही click करेंगे तो फिर यहाँ पे आपको जो भी permission यहाँ पे मंगेगा तो सारी permissions को आपको यहाँ पे अपने phone पर allow कर देना है तो सभी permission को दोस्तों आप लोग यहाँ पे allow कर दीजिए उसके बाद यहाँ पे आप लोग है नेस्ट वीडियो में